डियर स्टूडेंट्स, मिशन मेरठ के अगले वीडियो में आपका स्वागत है, जिसमें हम 2022-23 का मॉडल पेपर देख रहे हैं जो बोर्ड ने जारी किया है Prarambhik Hindi का कक्षा 9 का। इससे पहले मैंने आपके और भी विषय करवा दिए हैं, उनको हम डिस्कस कर लेंगे बीच में। और यहाँ पर 3 घंटे 15 मिनट का आपका पेपर होगा, 70 नंबर पूर्णांक रहेगा। नया पैटर्न जारी किया गया है। प्रारंभ में 15 मिनट आपको मिलेंगे अपने प्रश्न पत्र को पढ़ने के लिए। और प्रश्न पत्र जो है दो खंडों में विभाजित है, इसमें खंड अ है और खंड ब है। खंड अ में 20 बहुविकल्पीय प्रश्न रहेंगे जो आपको ओ एम आर शीट पे भरने होंगे, और बाकी खंड बी के प्रश्नों के उत्तर आपको 50 अंकों के लिए आएंगे, जिसमें वर्णनात्मक प्रश्न पूछे जाएंगे और प्रत्येक के जो आंसर हैं उनके सामने ही लिखने हैं और अंक उनके वहीं पर निर्धारित किए गए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने क्वेश्चन पेपर के सॉल्यूशन को। और साथ ही साथ जो है आपके जो जो पेपर मैंने सॉल्व कर दिए हैं उनको आप PDF भी डाउनलोड कर सकते हैं सॉल्यूशन के साथ में, वो मैं आपको बीच में बता दूंगा। तो सबसे पहला बहुविकल्पीय प्रश्नों की बात करते हैं। पहला क्वेश्चन पूछा गया है, भारतेंदु युग की विशेषता नहीं है। तो भारतेंदु युग की विशेषता कौन सी नहीं है ये आपको बताना है, इसमें नहीं पूछा है, ये ध्यान रखना है। तो भारतेंदु युग की विशेषता जो है, भारतेंदु युग की समय सीमा 1900 से 1918 तक है, ये जो है नहीं है विशेषता। तो यहाँ पे घ ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं। यहाँ पे पूछा गया है, कवि वचन सुधा और हरीशचंद्र मैगजीन और हरीशचंद्र चंद्रिका के संपादक बताइए। तो वो कौन है? भारतेंदु हरिश्चंद्र जो है इसके संपादक हैं। ख ऑप्शन जो है इसका करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 3 की बात करते हैं। तो इसमें पूछा गया है, हिंदी में आधुनिक आलोचना का प्रारंभ कब से माना जाता है? तो आधुनिक आलोचना का जो प्रारंभ है वो माना जाता है आधुनिक काल से। तो का ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया, मंत्र कहानी के लेखक का नाम आपको बताना है। तो वो प्रेमचंद जो है इसके लेखक के, लेखक हैं। साथ ही पांचवा जो प्रश्न पूछा गया इसमें पूछा गया, किस काल को हिंदी काव्य का स्वर्ण युग कहा जाता है? तो मध्यकाल जो है इसको स्वर्ण युग के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया, आदि काल की कविता का प्रमुख विषय क्या था? तो आदि काल की प्रमुख विषय जो कविता है उसका प्रमुख विषय था आश्रयदाता राजाओं की प्रशंसा करना। तो का ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, रामचरितमानस की कथा का मूल स्रोत बताना है। तो मान रामचरितमानस की कथा का मूल स्रोत जो है वाल्मीकि रामायण से लिया गया है। का इसमें ख ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन इसमें पूछा गया है, साखी शब्द रैमिनी किसकी रचना है? तो ये सारी रचनाएं जो है साखी और शब्द, शब्द से ही पता चल जाना चाहिए ये कबीर की रचना है। यहाँ पे कबीर दास जो है इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया आपसे, श्रृंगार रस की विशेषता नहीं है। तो विशेषता नहीं है वो बताना है। तो श्रृंगार रस की सारी विशेषताएं इसमें से एक को छोड़ करके जिसमें स्थायी भाव उत्साह जो है इसकी विशेषता नहीं है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसकी 10वें क्वेश्चन की बात करते हैं, बंदऊ गुरु पद पदुम परागा सुरुचि सुबास सरस अनुरागा के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं दी गई हैं? तो इसमें प्रत्येक चरण में जो है 16 मात्राएं हैं। तो ख ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। 11वां जो प्रश्न है इसमें पूछा गया है, तरनी तनुजा तट तमाल तरुवर बहुछाय में कौन सा अलंकार है? तो इसमें त का जो है बार बार वर्ण का जो है रिपीटेशन हो रहा है, बार बार में त वर्ण आ रहा है, वहां पर अनुप्रास अलंकार आता है जहां पर एक ही वर्ण को बार बार रिपीट किया जाता है।
यथाशक्ति का समास विग्रह क्या होगा? तो यथाशक्ति का समास विग्रह होता है शक्ति के अनुसार, तो यहाँ पर क ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट जो तेरहवां क्वेश्चन है, माता पिता दिन रात आदि के बीच किस विराम चिन्ह का प्रयोग हुआ है? तो माता पिता और दिन रात के बीच में जो डैश वाला चिन्ह है इसको हम बोलते हैं योजक चिन्ह, तो यहाँ पे ख ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, अस्थि शब्द का तद्भव बताना है, तो अस्थि शब्द का तद्भव जो है हड्डी होता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है पंद्रह नंबर, इसमें पूछा गया चिड़िया का तत्सम शब्द क्या है? तो चिड़िया का तत्सम शब्द जो है वो है चटका, तो यहाँ पे ख ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया अज्ञान का विलोम है, तो अज्ञान का विलोम क्या होता है? ज्ञान होता है, सभी को पता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है सत्रहवां, कमल राजीव जलज और नलीन आदि कहलाते हैं, तो ये सारे के सारे शब्द पर्यायवाची या अनेकार्थी शब्द कहलाते हैं, तो यहाँ पे ख ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। महाशय का संधि विच्छेद बताइए, तो महाशय का संधि विच्छेद जो है हो जाएगा महा प्लस आशय, ख ऑप्शन इसमें से करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन इसमें पूछा गया है, भानु शब्द का पंचमी विभक्ति, पंचमी विभक्ति और द्विवचन बताना है, तो भानु शब्द का जो पंचमी और द्विवचन में आता है वो भानु भ्याम आता है, ख ऑप्शन इसमें फिर से करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, कृत धातु विधि लिट लकार मध्यम पुरुष, मध्यम पुरुष द्विवचन में बताना है आपको कृत धातु का, तो इसका होता है कुर्यातम, तो यहाँ पे ख ऑप्शन फिर से करेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे 20 अंकों के प्रश्न हमने कर लिए, 20 अंक यहाँ से आपको मिल जाएंगे, एमसीक्यू आएंगे आपके नए पैटर्न के अकॉर्डिंग। आपको जैसा मैंने बताया PDF आप डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी प्रश्नों के उत्तर देखते हैं हम, खंड ब में आ चुके हैं जहां पर लिखित प्रश्नों के उत्तर देने हैं। इससे पहले जो जो हमने विषय करा दिए उसको देख लीजिए, ये विषय आप डाउनलोड कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है। हमने देखिए आपका साइंस विषय जो है 2023 को संपूर्ण उत्तर के साथ में बताया है, इसका भी PDF आप डाउनलोड कर सकते हैं पूरे आंसर के साथ में। इसी तरह आपका इंग्लिश सब्जेक्ट है, इसको कंप्लीट कराया है पूरा 2023 का नया पैटर्न आधारित 20 बहुविकल्पीय प्रश्नों के साथ आएगा और बड़े प्रश्नों के उत्तर दिए गए हैं। ये भी प्रश्न पत्र आप डाउनलोड कर सकते हैं PDF के साथ में। सोशल साइंस का भी हमने सॉल्व करवा दिया है, इसको भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। 2023 का कक्षा नौवीं का यूपी बोर्ड के द्वारा जारी किया गया है नया पैटर्न, पूरा सोल्यूशन आप डाउनलोड कर सकते हैं। सामाजिक विज्ञान का मैप वर्क के साथ में, साथ ही साथ आपका होम साइंस जो विषय है इसको भी हमने कंप्लीट करा दिया है, इसको भी आप डाउनलोड कर सकते हैं PDF के साथ में, उत्तर आपको साथ मिलेगा और सभी की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। संस्कृत विषय जो है इसको भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, इस विषय को भी हमने करा दिया है। Prarambhik Hindi जो है, जिसको एलिमेंट्री हिंदी बोलते हैं, इसको भी हमने आपका कंप्लीट सॉल्यूशन दे दिया है, लिखित सॉल्यूशन मिलेगा आपको सबका। और साथ ही साथ जो आपका हिंदी विषय है, केवल हिंदी, उसका भी हमने संपूर्ण उत्तर दे दिया है। तो इस तरह से ये सारे विषय आपको करवा दिए गए हैं। बाकी के विषय जो है जैसे ही आते रहेंगे आपको हम बताते रहेंगे। सारे लिंक आपको एक ही जगह, एक ही लिंक है, जैसे आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाओगे आपको ये सारे आंसर्स मिल जाएंगे। तो ANSWER Pdf के लिए जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जाकर के जो है PDF को डाउनलोड कर सकते हैं। खंड बी, बी की जो है बात करते हैं। खंड ब में जो है आपका पहला जो प्रश्न पूछा गया, निम्नलिखित गद्यांश के नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर देने हैं। यहाँ पे क खंड है, इसमें से आपको पहले खंड को पढ़ना है, इसके बाद में इसके गद्यांश के जो प्रश्न पूछे गए हैं उसको देना है। सबसे पहला प्रश्न पूछा गया इसमें, लेखक गुरु से किस प्रकार की ज्योति विकिरण करने का निवेदन कर रहा है? तो लेखक जो है गुरु से आशा की ज्योति की आशा की ज्योति विकिरण करने का निवेदन कर रहा है। तो आशा की ज्योति जो है इसका शॉर्ट में आंसर दीजिए। आप पूरा लाइन से लिखोगे कि लेखक गुरु से जो है किस प्रकार की ज्योति, यानी कि आशा की ज्योति, ठीक है, किस प्रकार की ज्योति की आ जाएगा, आशा की ज्योति विकिरण करने की निवेदन कर रहा है।
इसके बाद जो है नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, इसमें आपसे पूछा गया है कि कृतज्ञता से आप क्या समझते हैं? तो किसी के उपकार को अंगीकार करके सम्मान देना और उसके प्रति निछावर होना कृतज्ञता है, इसका मतलब ये होता है। तो इसका आंसर आपको यहाँ से लिखना है। इसके बाद जो नेक्स्ट जो थर्ड पार्ट है, इसमें पूछा गया कृतज्ञ भारत का प्रणाम अंगीकार करने का क्या अभिप्राय है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके प्री बोर्ड और फाइनल एग्जाम में। ये सारे प्रश्नों को आप जरूर पढ़ें। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है लिंक, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको कोई लिंक में समस्या आती है तो आप सीधे सीधे कमेंट सेक्शन में कमेंट भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो है कृतज्ञ भारत का प्रणाम अंगीकार करने का क्या अभिप्राय है? तो कृतज्ञ भारत का प्रणाम अंगीकार करो का प्रा जो आ, मतलब है वो है आप कृतज्ञ भारतवासियों को के प्रणाम को जो है स्वीकार करने की कृपा करें। इसका मतलब ये है, इसका आशय ये है, ठीक है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें अथवा दिया गया, यानी कि आपको या तो ऊपर वाला करना था जो हमने कर लिया, या फिर आपको अगर ये ऊपर वाला कठिन लगता है तो आप नीचे वाला करिएगा ख। ध्यान रखना है, हमने सारे प्रश्नों के उत्तर दिए हैं। तो यहाँ पे ख है, इसमें भी आपको जो है एक छोटा सा पैराग्राफ दिया है। इस पैराग्राफ को पढ़ने के बाद में आपको प्रश्नों के उत्तर देना है। शब्द और कृति से लेखक का क्या तात्पर्य है? शब्द और कृति दो अमोद शक्तियां हैं। कौन सी शक्तियां हैं? दो अमोद शक्तियां हैं, ठीक है। और जो है सब, इसमें क्या है, शब्द से तात्पर्य वाणी है, ठीक है। शब्द का तात्पर्य जो है वाणी है और कृति से तात्पर्य जो है वो कर्म है, ध्यान रखना है आपको। इसके बाद गांधी जी ने किसकी उपासना की है? तो गांधी जी ने जो है शब्द और कृति दोनों की शक्तियों की उपासना जो है असाधारण उपासना की है या फिर उपासना की है। कस्तूर कस्तूरबा कैसी महिला थी? तो कस्तूरबा जो है एक दृढ़ दृढ़ संकल्प वाली महिला थी, ये इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है बाईसवां प्रश्न, इसमें भी आपको जो है आपको गद्यांश दिया गया है, सॉरी पद्यांश दिया गया है, कविता दी गई है, इसके आधारित प्रश्नों के उत्तर देने हैं। तो यहाँ पर जो है आपको क खंड दिया गया है, या तो क करिए या फिर ख करिए, हम दोनों ही करेंगे। मैं आपको आंसर तो दोनों दूंगा, लेकिन जो है आपको इसमें से कोई एक ही करना होगा परीक्षा में, ध्यान रखना है। प्री बोर्ड में, प्री बोर्ड के लिए और बोर्ड परीक्षा के लिए, ठीक है। या आप जो भी आप प्रश्न पत्र देख रहे हैं ये बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाले हैं दो हज़ार तेईस के लिए। तो यहाँ पर जो है मेरे, तो यहाँ पे आपको पढ़ने की जरूरत तो है नहीं, पर आप देख लेंगे, आप पढ़ लेंगे, आपके पास क्वेश्चन पेपर भी होगा, और नहीं है तो मैंने बताया पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में पहली ही लिंक है जिस पे आप टच करेंगे तो आप सीधे इस पीडीएफ की लिंक पे पहुंच जाएंगे। वहां से आपको जो पीडीएफ चाहिए, जिस विषय का चाहिए, वो आप डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर जो है प्रश्न जो है दिया गया है, मेरे तो गिरधन गिरधर गोपाल दूसरों ना कोई से क्या तात्पर्य है। तो मीराबाई क्या कहती हैं कि मेरे तो गिरधर गिरधर गोपाल अर्थात श्री कृष्ण ही सर्व सर्वस्व है, यानी मेरे हैं, अन्य किसी से मेरा कोई संबंध नहीं है। जिस कृष्ण के सिर पर मोर मुकुट है वही मेरा पति है, मैं कृष्ण को ही अपना पति यानी रक्षक मानती हूं। इसका मतलब यह है, इसका तात्पर्य हमें बताना था, तो इस तरह से हम लिखेंगे। ये लिखित आंसर आप जो है पीडीएफ के रूप में डाउनलोड कर सकते हैं हर विषय का। दूसरा जो प्रश्न है, मीरा के काव्य में व्यक्त रहस्यवाद का परिचय आपको देना है। तो रहस्यवाद कैसा है इसमें? मीरा के काव्य में जिस रहस्यवाद के दर्शन होते हैं उसमें दाम्पत्य प्रेम की प्रधानता है। कौन सी प्रेम की प्रधानता है? दाम्पत्य दाम्पत्य प्रेम की प्रधानता है। वे क्या कहती हैं, ये आप जरूर लिख देना तो आपको पूरे दो नंबर मिल जाएंगे। वे कहती हैं, जिनका पिया परदेश बसत है, लिख लिख भेज भेजत पाती, मेरा प्रिया प्रि, मेरा प्रिया हर हृदय बसत है, ना कहूं आती जाती। ठीक है, तो ये आप छोटी सी लाइन लिखेंगे, बहुत ही छोटा सा श्लोक है, ऐसा कोई वर्ड नहीं है जो आप आसानी से याद ना कर पाए। याद जरूर करें, ढंग से याद करें। मीरा ने किस भाषा में रचना की है? तो मीरा ने राजस्थानी और ब्रज भाषा का मिला जुला जो है स्वरूप प्रयुक्त किया है। इसका अथवा पाठ है, अगर आप ये कर चुके हैं तो आपको और ये वाला नहीं करना है, लेकिन अगर आपने ऊपर वाला नहीं किया है तो आपको ख पाठ करना होगा। ध्यान रखना है आपको एक ही पाठ अथवा जब भी लिखा हो उसमें से कोई एक ही करना है, ये ध्यान रखना है आपको। तो यहाँ पर फिर से आपको जो है चारुचंद की चंचल किरणें खेल रही है जलथल में, याद आ गया होगा आपको। तो यहाँ पे पहला प्रश्न पूछा गया, उपरोक्त पंक्ति में वर्णित प्रकृति की सुंदरता को आपको अपने शब्दों में लिखना है। तो आप अपने शब्दों में क्या लिखेंगे? गुप्ता जी ने अपनी, क्योंकि गुप्ता जी जो है इसके कवि हैं, तो गुप्ता जी ने अपनी कविताओं में प्रकृति के मोहक चित्र को प्रस्तुत किए हैं या किया है। गुप्ता जी कहते हैं कि सुंदर चंद्रमा की किरणें जो है जल और थल में फैली हुई हैं और पृथ्वी और आकाश में स्वच्छ चांदनी बिछी हुई है और हरी हरी घास की नोकें ऐसी लगती हैं मानो वे पृथ्वी के सुख से रोमांचित हो रही हैं और वहां के सभी वृक्ष मंद मंद वायु के झोंकों से झूमते हुए प्रतीत होते हैं। तो इस तरह से आप जो है प्रकृति की सुंदरता को अपने शब्दों में लिख सकते हैं। नेक्स्ट जो पार्ट है इसमें क्या पूछा गया, कौन धनुर्धर जग रहा है, जाग रहा है? तो लक्ष्मण धनुर्धर जो है वो जाग रहा है। इसके बाद जो है पंचवटी में किसकी कुटी बनी हुई है? तो पंचवटी में जो है राम, लक्ष्मण और सीता की जो है कुटी बनी हुई है। नेक्स्ट जो पार्ट है इसमें आपसे पूछा गया है संस्कृत पद्यांशों, गद्यांशों को गद्य दिया गया है आपको, में से किसी एक का जो है यहाँ पे ध्यान रखना, एक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद करना है, आपको अपने शब्दों में लिख देना है। यहाँ पे दो दिया गया है, दोनों में से कोई एक का करना है अथवा पार्ट दिया गया है, तो आप ऊपर वाला करें या नीचे वाला करें। तो चलिए हम दोनों कर लेते हैं। सबसे पहले वाले पार्ट का संदर्भ लिखते हैं। प्रस्तुत अवतरण हमारी पाठ्य पुस्तक के अंतर्गत संस्कृत खंड कृष्ण गोपाल नंदन नाम से, नामक पाठ से जो है उद्धत है या लिया गया है। हिंदी अनुवाद जो है पहले वाले पैराग्राफ का ये हो जाएगा। श्री कृष्ण का मामा कंस अत्याचारी शासक था, उसने पहले अपनी बहन देवकी का विवाह वासुदेव से किया, बाद में आकाशवाणी सुनकर के दोनों को ही जेल में डाल दिया। वही जेल में श्री कृष्ण उत्पन्न हुए। यह है बस इसका हिंदी अनुवाद, तो इतना हिंदी अनुवाद कर देना है। इसका अथवा पाठ की अगर हिंदी अनुवाद करें और संदर्भ लिखे तो कुछ इस तरह से लिखेंगे। संदर्भ है, प्रस्तुत अवतरण हमारी पाठ्य पुस्तक के अंतर्गत संस्कृत खंड के परमहंस रामकृष्ण नामक पाठ से उद्धत है और इसका हिंदी अनुवाद जो करेंगे उसमें लिख देंगे, संसार में प्रसिद्ध स्वामी विवेकानंद इन्हीं महानुभाव के शिष्य थे। उन्होंने केवल भारतवर्ष में ही नहीं अपितु पश्चिमी देशों में भी व्यापक मानव धर्म का जो है बजाया, मानव धर्म का डंका बजाया। ठीक है, यहाँ पे डंका लिख लेना, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, यहाँ पे क्या बजाया, डंका, डंका बजाया, यानी कि उच्च स्वर से घोषणा की। उन्होंने और उनके दोनों दूसरे शिष्यों ने लोगों के कल्याण के लिए स्थान स्थान पर रामकृष्ण सेवा आश्रम स्थापित किए। ईश्वर का अनुभव दुखी लोगों की सेवा से ही पुष्ट होती है, यह मतलब रामकृष्ण के महान संदेश थे। तो इस तरह से इसका अनुवाद जो है आप कर देंगे। नेक्स्ट जो है आप क्वेश्चन जो है आप इसमें देखिए ख पार्ट। ख पार्ट में संस्कृत पद्यांश, अब छोटी सी कविता यानी श्लोक दिए गए हैं, इन श्लोकों में से किसी एक श्लोक का जो है आपको संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद कर देना है। पहले संदर्भ की बात करें तो पहला संदर्भ लिखा है, प्रस्तुत श्लोक हमारी पाठ्य पुस्तक के अंतर्गत संस्कृत खंड के शुभाषितानी नामक पाठ से उद्धत है या लिया गया है। हिंदी अनुवाद जो हम करेंगे इन दोनों दो लाइनों की, तो जो मनुष्य नेत्र से, मन से, वाणी से और क्रम से, इन चारों प्रकार के इन चारों प्रकार से संसार को प्रसन्न रखता है, संसार उसे प्रसन्न रखता है। ये छोटा सा जो है आपको हिंदी अनुवाद कर देना है। इसके अथवा पाठ की बात करें तो अथवा पाठ भी हमने कर दिया है, आपको करना केवल एक ही है, ध्यान रखना है।
संदर्भ हो जाएगा प्रस्तुत श्लोक हमारी पाठ्य पुस्तक के अंतर्गत संस्कृत खंड के पुरुषोत्तम राम नामक पाठ से जो है लिया गया है। इसमें भगवान राम के गुणों का वर्णन किया गया है और संस्कृत अनुवाद जो है उसका हिंदी अनुवाद क्या कर देंगे, और वह राम नित्य शांत मन वाले, मृदुभाषी और स्वाभिमानी होने पर भी कठोर वचन नहीं कहते हैं। बस इतना ही जो है इसका हिंदी अनुवाद हो जाएगा। अगले प्रश्न की बात करते हैं। चौबीस नंबर प्रश्न में पूछा गया है, दीपदान एकांकी अथवा लक्ष्मी का स्वागत एकांकी के कथा संगठन पर अपने विचार को प्रकट करना है। या तो आप दीपदान का करिए या फिर आप अथवा वाला लक्ष्मी का स्वागत वाला करिए, दोनों में से एक ही करना है क्योंकि यहाँ पे अथवा पार्ट दिया गया है। तो हमने दोनों कर दिया है, बाकी आपको केवल एक ही करना है। पांच अंकीय प्रश्न है, पांच अंक मिल जाएंगे। दीपदान, दीपदान नामक एकांकी रामकुमार वर्मा का एक प्रसिद्ध एकांकी है। दीपदान की कथा भी कुंवर उदय सिंह का संरक्षण करने वाली धाय पन्ना के द्वारा जो है कुंवर उदय सिंह के प्राणों की रक्षा करने और उसके लिए अपने पुत्र चंदन के बलिदान करके करने के प्रसंग से संबंधित है। ये दीपदान जो है ये क्या कथा है ये इसमें बता दिया। फिर दीपदान एकांकी की कथा जो है कैसी है उसको हम जो है यहाँ पर बताएंगे और इसमें सब कुछ लिखा है। वही चीज की जो है पन्ना धाय जो है बहुत ही ज्यादा देश प्रेमी थी, बलिदान की वो थी, और कुंवर उदय सिंह जो है उसको जो है इसमें कुछ पात्र है एकांकी में, सात पात्र को दिखाया गया है जिसमें कुंवर उदय सिंह है, पन्ना धाय है, सोना है, चंदन है, सामली है, तीरथ है और बनबीर है। ये सातों जो है इस एकांकी के प्रमुख पात्र हैं। और महाराणा सांगा की मृत्यु के बाद जो है उदय सिंह जो है राज सिंहासन का उत्तराधिकारी था, परंतु उसकी आयु कम होने के कारण जो है महाराणा सांगा के भाई पृथ्वीराज के दासी पुत्र बनवीर को जो है राज्य की देखभाल के लिए नियुक्त कर दिया गया था और धीरे धीरे जो है पूरे राज्य को वो हड़पना चाहता था। और वो तभी हो सकता था जब वो अपने रास्ते के सबसे बड़े कंकड़ कुंवर उदय सिंह को मार्ग से हटा दे। और दूसरी ओर जो है पन्ना धाय स्वामी की जो भक्ति थी वो कुंवर उदय सिंह की धाय यानी धाय माँ यानी कि दाई माँ बोलते हैं जिसको, होने के कारण उसका बाल भी बाका नहीं होने देना चाहती थी। और वो वनवीर जो है, वनवीर ने जो है कुंवर उदय सिंह को जो है अपने रास्ते से हटाने के लिए दीपदान का आयोजन किया था और इस दीपदान की आड़ में ही आड़ का उद्देश्य ही लेकर के कुंवर उदय सिंह की जो है हत्या करना चाहता था। तो इस तरह से जो है आप अपने इस कहानी दीपदान एकांकी कहानी का जो है कथा संगठन लिख सकते हैं, अथवा लक्ष्मी के स्वागत पे भी आप लिख सकते हैं। तो अथवा वाला पार्ट हमने यहाँ पे किया हुआ है, लक्ष्मी के स्वागत वाला, ठीक है। तो लक्ष्मी का स्वागत एकांकी जो है उपेंद्र नाथ अश्क द्वारा लिखित सामाजिक मान्यताओं पर गहरी चोट करने वाली मर्म स्पर्शी एकांकी है। इस एकांकी का जो है पूरा पारिवारिक पृष्ठभूमि पर जो है संवेदनशील सामाजिक मान्यताओं पर जो है गहरी चोट करने वाली है। और कहानी का जो मुख्य पात्र है वो रोशन है, जो कि एक मध्यम वर्गीय व्यक्ति है। और जो है इस एकांकी में लक्ष्मी का जो स्वागत है इसका एक अर्थ सटीक निकलता है। इसमें क्या निकलता है कि इसमें सारी घटनाएं इसी शीर्षक पे आधारित है, ठीक है। वो इसमें रोशन जो है उसकी पत्नी की जो है असामयिक मृत्यु यानी अचानक मृत्यु हो जाती है। उसका बेटा जो है वो डिप्थीरिया नामक रोग के कारण जो है मृत्युशैया पे पड़ा हुआ अपने जीवन की अंतिम सांसें ले रहा है। उसके लालची समय जो सॉरी उसका चला चली समय, उसका चला चली समय यानी कि जाने का समय जो है निकट आ गया है। तो उधर उसके माता पिता जो हैं रोशन के, वो दूसरी शादी की मन में ठान रखी है और पिता का यह कथन जो है कथन घर आई लक्ष्मी का निरादर नहीं कर सकता जो है ये कहता है उसका पिता। और कितना हास्यपद और उपहासजनक प्रतीत होता था इस कथन को सुन करके उसको। इस प्रकार एकांकीकार जो है अश जी ने मन, व्यक्ति के मन में अवस्थित धन की लोलुपता को उक्त शीर्षक के माध्यम से बड़ी सूक्ष्मता से दर्शाया है। अतः लक्ष्मी का स्वागत शीर्षक जो है शत प्रतिशत उचित और उद्देश्यपूर्ण है। इस तरह से जो है आप बता देंगे। इसके अथवा पार्ट की बात करें, अब देखो इसमें जो पहला प्रश्न था इसमें भी अथवा पार्ट ही दिया हुआ है कि आपको दोनों में से कोई एक ही करना है, और इसी क्वेश्चन का एक और अथवा पार्ट यानी कि आपको तीन अथवा पार्ट मिल रहे हैं। तो इस तरह से आपको एग्जाम में तीन तरह के अथवा पार्ट मिलेंगे, तो कोई एक ही करना है, घबराना फिर भी नहीं है, ठीक है। अभी भी आपको एक ही करना था, कोई भी दोनों में से ऊपर से एक कर देते, या फिर आप लक्ष्मी के स्वागत की एकांकी के प्रमुख पात्र का चरित्र चित्रण करना है, जो कि मैंने बताया प्रमुख पात्र जो है रौनक है, उसका चरित्र चित्रण अभी अभी हमने थोड़ा सा देखा समझा स्टोरी में, और वही चीज यहाँ पे भी बताई गई है, उसी को आपको लिखना है। रोशन जो है लक्ष्मी का स्वागत का जो है प्रमुख पात्र और सशक्त पात्र माना गया है, ठीक है। ये सिद्धांतवादी युवक है, समझदार युवक और सिद्धांतवादी है। पत्नी की असामयिक मृत्यु, अचानक मृत्यु हो जाती है। बेटा जो है मरण आसन पर है, जो कि उसकी स्थिति देख करके जो है रौनक निराश और हताश दिखाई पड़ता है। उसका भगवान से भी विश्वास उठ गया है। वो अपने बेटे की जो है नाजुक अवस्था देख करके भगवान तक को जो है कैलस या क्रूर कह देता है, और अपना उसका बेटा जो है जीवन तथा मृत्यु के संघर्ष पर जो है वो रहता है, यानी कि कर रहा होता है। और उधर उसके माता पिता जो है रोशन के, वो दूसरी शादी के लिए जो शगुन लेकर लेने के लिए तत्पर और आतुर दिखाई देते हैं। अपने माता पिता के इस व्यवहार से जो है वो अत्यंत आहत हो उठता है, उसको बहुत दुख लगता है कि मेरा बेटा मरने वाला है, इनको मेरी शादी की पड़ी हुई है। उन्होंने काफ़ी जो रोशन है वो उन अपने माता पिता को काफ़ी धिक्कारता है। इस प्रकार जो है त्याग, धैर्य तथा सच चरित्र गुणों के द्वारा जो है इसमें हम कह सकते हैं कि आप जब स्टोरी पढ़ेंगे तो आप बिना प्रभावित हुए नहीं रह पाएंगे। तो इस तरह से जो है चारित्रिक चित्रण आप कर सकते हैं शानदार शब्दों में। इसके बाद जो नेक्स्ट पार्ट है, इसमें आपको निम्नलिखित लेखकों में से किसी एक का, केवल एक का, या तो हजारी प्रसाद का दीजिए या रविंद्रनाथ का या महादेवी वर्मा का, मैं दूंगा तीनों का। इनका जो है आपको क्या करना है, जीवन परिचय देते हुए दो रचनाओं के नाम लिख देने हैं। सबसे पहले आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के बारे में मैंने कई बार बताया है, तो इसको पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, इसको इतना पढ़ लेना, और उनकी रचनाएं यहाँ पे मैंने दे दी है, तो इसको आप उतार सकते हैं, इसको याद कर सकते हैं। इसी तरह से रविंद्रनाथ टैगोर के बारे में भी हमें लिखना होगा, तो रविंद्रनाथ टैगोर के बारे में भी जो है जीवन परिचय हमने दिया है, और साथ ही साथ उनकी रचनाएं जो है हमने नीचे दे दी है, तो इनको भी आप लिख सकते हैं। इसके बाद जो महादेवी वर्मा है थर्ड पोर्शन, उसको भी दे दिया। आप तीनों में से जो आपको अच्छा याद होता है, लेकिन आप तीनों याद करें, क्योंकि एग्जामिनर कोई भी कुछ भी पूछ सकता है, इसमें से कोई भी चेंज भी कर सकता है, इसलिए आपको सभी याद करने होंगे, इसीलिए हमने सभी आंसर्स दिए हैं। जीवन परिचय देने के बाद में उनकी रचनाओं के नाम लिख दोगे। ये तो आपके हो गए जितने भी लेखक हैं। यहाँ पर क्या है, लेखकों की बात हो रही है, ध्यान रखना कि यहाँ पे लेखक की बात हो रही है। अब जो है कवियों की बात होती है, जो कविता लिखते हैं, तो कविताओं के बारे में भी पूछेगा वो। निम्नलिखित कवियों में से किसी एक का जीवन परिचय देते हुए उनकी दो रचनाओं के नाम लिखने हैं। तो यहाँ पर जो है आपको कबीरदास, मीराबाई या मैथिली शरण गुप्त के बारे में बताना है। सबसे पहले हमने कबीरदास के बारे में बताया, उनका जीवन परिचय क्या है, उनकी प्रमुख रचनाएं क्या है। बार बार मैं, मैं तीन चार बार बता चुका हूँ इन वीडियोज में कि इनकी रचनाएं क्या होती हैं और इनका जीवन परिचय कैसे लिखते हैं, तो आप उन वीडियोज को देख सकते हैं। बाकी मैंने यहाँ पे आंसर लिख दिया है। इसी तरह से मीराबाई के बारे में भी हमने बताया है, तो मीराबाई का जीवन परिचय लिखते हुए जो है आप उनकी रचनाएं दे देंगे। और इसके बाद में अंतिम जो है आपका मैथिली शरण गुप्त, उनका भी जीवन परिचय देते हुए उनकी रचनाएं जो हमने दे दी है, तो इनको अच्छे तरीके से याद करें, इनमें से जरूर आएगा प्रश्न पत्र में आपको देखने को शत प्रतिशत मिलेगा। अगले प्रश्न की बात करें तो अपनी पाठ्य पुस्तक से कंठस्थ किया हुआ कोई जो है एक श्लोक आपको लिखना है जो इस प्रश्न पत्र में ना आया हो। तो ये जानते ही अच्छी तरह से कोई भी श्लोक आपको याद करना है, कम से कम तीन से चार श्लोक याद कर लें, उसमें से कोई भी एक श्लोक आप लिख सकते हैं जो इस प्रश्न पत्र में या आपके प्रश्न पत्र में नहीं आएगा। हर चैप्टर का अलग अलग एक एक श्लोक जो है आप याद कर लें या एक ही चैप्टर के सारे श्लोक याद कर लें, उसमें से कोई एक श्लोक आपको लिखना होता है। आगे बढ़ते हैं सत्ताईसवें प्रश्न पे। इसमें पूछा गया निम्नलिखित प्रश्नों में से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर जो है संस्कृत में देने हैं। तो यहाँ पे देखिए पहला प्रश्न, दूसरा प्रश्न, तीसरा प्रश्न और चौथा प्रश्न, चार प्रश्नों में से आपको केवल दो प्रश्नों के उत्तर जो है संस्कृत में देने हैं। तो आपको दो ही लिखने हैं, दो प्लस दो चार नंबर आपको मिलेगा। चारों करोगे तो भी आपको चार ही नंबर मिलेगा। तो स्टार्टिंग के दो ही चेक करेगा एग्जामिनर, नीचे वाले नहीं पढ़ेगा, इसलिए अपना समय बर्बाद ना करें। और यहाँ पे जो हमने चार में से तीन प्रश्नों के उत्तर दे दिए हैं, आप देख सकते हो यहाँ पे। अगला जो प्रश्न है, निम्नलिखित मुहावरे और लोक लोकोक्तियों में से किसी एक का, देखो ध्यान से, किसी एक का जो है अर्थ बताते हुए वाक्य प्रयोग कर देना है। सबसे पहला उल्टी गंगा बहना, तो इसको भी हमने पहले अर्थ बताया है इसका, अनहोनी होना या प्रतिकूल कार्य होना, वाक्य में प्रयोग आप अपनी मर्जी से कर सकते हैं, मैंने अपनी मर्जी से किया हुआ है। इसी तरह से दूसरा प्रश्न है, एक अनार सौ बीमार यानी वस्तु कम और अधिक मांग हो जाती है, इसका भी वाक्य प्रयोग आप अपने हिसाब से कर सकते हैं, मैंने अपने हिसाब से किया हुआ है। अगला जो प्रश्न है, इसमें जरूरी नहीं है कि वाक्य प्रयोग आप किताब से रटें, आप अपनी मर्जी से भी कोई भी एग्जाम्पल जो दिनचर्या में आपने देखी है, आपके मन में आती है वो लिख सकते हैं। आटा गीला होना यानी कि समस्याओं पर और समस्या आ जाना, इसका भी वाक्य प्रयोग आप अपनी मर्जी से कर सकते हैं, मैंने अपनी मर्जी से कर दिया है। और अंतिम जो है आस्तीन का सांप होना यानी कपटी मित्र यानी कि छल वाला मित्र या छली मित्र होना, तो इसका भी वाक्य प्रयोग आप कर सकते हैं। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट प्रश्न पे, जिसमें आपसे निम्नलिखित में से किन्हीं दो वाक्यों का संस्कृत में अनुवाद करना है। तो किसी का भी दो ही का ही करना है, आपको चार प्रश्न दिए गए हैं, चारों में से कोई दो करने हैं, हमने तीन को जो है यहाँ पे कर दिया है। अगल, अगला जो प्रश्न है उसकी बात करें, इसके अथवा पार्ट में भी अगर आप ये दोनों प्रश्न जो है उनतीसवें का ये ऊपर वाला प्रश्न नहीं करना चाह, सॉरी उनतीसवां तो हो गया आपका, तो इसी में से करना ही करना है, लेकिन तीसरे प्रश्न में आपको दो चीजें दी गई हैं। शुल्क मुक्ति हेतु आप प्रधानाचार्य को जो है एक पत्र लिखिए या फिर अपने प्रधानाचार्य को संबोधित करते हुए प्रार्थना पत्र लिख करके अस्वस्थ होने के कारण जो है आपको एक दिन का आकस्मिक अवकाश चाहिए, उसके लिए पत्र लिखिए। दोनों में से केवल एक ही करना है, हमने दोनों करा है। सबसे पहला जो है हमने शुल्क माफी के लिए लिखा है पत्र, सेवा में करते हुए लिखोगे महोदय सविनय निवेदन है कि मैं आपके विद्यालय में नौवीं का छात्र, कक्षा का छात्र हूं और पिछले जो है छह वर्षों से इस विद्यालय में पढ़ रहा हूं और विगत परीक्षा में पहली मन में पहली बार में मैंने अपनी कक्षा में प्रथम स्थान प्राप्त किया। विगत परीक्षा में पहली मन में नहीं है, पहली बार हो जाएगा, बार, पहली बार में मैंने अपनी कक्षा में प्रथम स्थान प्राप्त किया, लेकिन दुर्भाग्यवश पिछले कुछ महीनों से मेरे पिताजी की बीमारी के कारण जो है घर की आर्थिक दशा खराब हो गई। बीमारी के इलाज में जो है अत्यधिक खर्च हो गया है। ऐसी स्थिति में पढ़ाई का खर्च उठाना काफी कठिन हो रहा है। वह मेरी पढ़ाई छोड़ने पर विचार करने के लिए विवश हो उठे हैं। मेरी इच्छा है कि मैं पढ़ लिख करके एक योग्य व्यक्ति बनूं और मेरा शुल्क माफ करने की कृपा करेंगे तो मेरे परिवार का आर्थिक बोझ जो है वो कम हो जाएगा तथा मेरी पढ़ाई के लिए मार्ग प्रशस्त हो जाएगा। अतः मेरे शुल्क माफ करने करके मेरी सहायता करें और सहायता करने की कृपा करें और इसके लिए मैं आपका सदैव कृतज्ञ आभारी रहूंगा। धन्यवाद लिखते हुए आपका आगे करिशिष्य वगैरह लिख के क्रमांक क्रमांक और आप जो है ये डेट जो है आप नीचे लिखें, चाहे आप डेट जो है यहाँ पर भी दिनांक आप यहाँ पर भी लिख सकते हैं, ठीक है, दिनांक आप चाहें तो यहाँ पे भी लिख सकते हैं चाहे तो। नेक्स्ट जो पार्ट है इसके अथवा पार्ट में जो आपको एक आकस्मिक छुट्टी लेनी है तो सिर्फ से आप जो है अपने स्कूल का नाम अपना जो भी देंगे विषय दे देंगे आप किस लिए ये जो है एप्लीकेशन लिख रहे हैं। महोदय को आग्रह करते हुए जो है आप बता देंगे कि आप कक्षा नौवीं के विद्यार्थी हैं और जो है आप बता देंगे कि आपकी कंडीशन जो है थोड़ी सी ज्वर से पीड़ित हैं, डॉक्टर ने जो है मौसमी इसको बीमारी बताया है और एक दिन के संपूर्ण विराम का जो है मुझे सलाह दी है। और उसके बाद में अतः श्रीमान से निवेदन है कि जो भी आप डेट डालना चाहें, जैसे आज मान लीजिए तेईस तारीख है, तेईस या चौबीस तारीख है, चौबीस से लेकर पच्चीस तारीख तक मुझे अवकाश जो है मेरा अवकाश स्वीकृत किया जाए, उसके लिए मैं आपका आभारी रहूँगा या रहूँगी। कर्तव्य फिर शिष्य या शिष्य जो भी आप लिखना चाहें इस तरह से लिखेंगे। और डेट जो मैंने बताया आप नीचे भी लिख सकते हैं और डेट को जो है आप ऊपर भी यहाँ पर भी लिख सकते हैं। तो इस तरह से ये प्रश्न पत्र था जो आपने देखा मिशन मेरिट का। तो अगले वीडियो में हम फिर से मिलेंगे और फिर से हम बातें करेंगे आपके सोल्यूशन के लिए। तो आशा करता हूँ इस वीडियो से आपने कुछ ना कुछ प्राप्त किया होगा। और जैसा मैंने बताया कि आप सारे के सारे पीडीएफ सॉल्यूशन प्राप्त कर सकते हैं। अगर पीडीएफ आंसर चाहिए तो आंसर के लिए जो है आप सीधे सीधे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए और वहां से पहली लिंक जो है लिंक को ओपन करिए और आपको जो विषय चाहिए वो सारे विषय दिखाई देंगे। आप अपने विषय को डाउनलोड कर सकते हैं वहां से आसानी से। बहुत ही सिंपल प्रोसेस है, आप जाकर के देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, अगर आपको कोई लिंक ना मिले तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट भी कर सकते हैं। आपके सारे विषय बनाए जा रहे हैं जो इसी चैनल चैनल पे पूरे यूट्यूब में इसी चैनल पर लिखित सोल्यूशन पूरा का पूरा डिटेल में बताया जाता है। चाहे आपका साइंस है, साइंस विषय मैंने बहुत अच्छे तरीके से समझाया है, संस्कृत आपका, इसके अलावा जो है सोशल साइंस उसको बहुत अच्छे तरीके से समझाया है, हिंदी समझा दिया आपको, दोनों हिंदी समझा दिया, प्रारंभिक और ये भी। इसके अलावा जो है आपका इंग्लिश सब्जेक्ट उसको कंप्लीट करा दिया है, होम साइंस कंप्लीट करा दिया है। अभी अभी मैंने आपको सब कुछ दिखाया था, सभी को आप डाउनलोड कर सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड है। Thank you very much, have a good day. कोई भी समस्या हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें।